Hello everyone, welcome to the Maurya AFT classes. My name is Rinku Maurya. दोस्तों, इस वीडियो में हम proprietorship फर्म का GST number किस तरीके से आपको अप्लाई करना है उसके कंप्लीट प्रोसेस को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में हम कुछ टॉपिक्स दोस्तों कवर करेंगे, जैसे कि आप proprietorship फर्म के लिए यदि GST registration अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, और GST registration करने के लिए आपको एक टीआरएन जनरेट करना होता है, यानी ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर जनरेट करना होता है, उसका क्या प्रोसेस है वो भी हम देखेंगे। GST registration करते समय आपको ट्रेड नेम और लीगल नेम में काफ़ी केयरफुल होना चाहिए, जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। इसके बाद GST registration करते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है दोस्तों, ये सब बातों को हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। proprietorship फर्म की रजिस्ट्रेशन के लिए आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट पड़ती है, तो सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि जिस पर्सन का रजिस्ट्रेशन करना है GST में, उस पर्सन का पैन कार्ड होना चाहिए और उसके बाद उसका एक आधार कार्ड भी होना चाहिए और आपके आपका एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो होना चाहिए जिसकी कि साइज मैक्सिमम 100 केबी तक या उसके नीचे होनी चाहिए, और आपका एक बिजनेस नेम होना चाहिए, एक सेपरेट बिजनेस नेम यानी कि ट्रेड नेम जिसको बोल सकते हैं। तो आप जब भी अपना बिजनेस स्टार्ट करते हैं जिसके लिए कि आप GST number ले रहे हैं, तो उसका एक नाम आपने ज़रूर सोचा होगा। तो हमारी तरफ से एक सजेशन रहेगी कि आप कोई यूनिक नाम यदि चूज़ करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। और GST registration में ऐसा नहीं कि यदि आप कोई नाम चूज़ करते हैं और यहाँ पे इंटर करते हैं तो आपके लिए ट्रेडमार्क वगैरह की स्ट्राइक वगैरह आ जाएगी, आपके कुछ ऐसा हो जाएगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है। आप जो है जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर कोई एबीसी इंटरप्राइजेज हो गया या फिर जो भी आपने नाम सोच रखा है तो वो नाम आपको यहाँ पर रिक्वायर्ड होता है। तो GST registration करते समय आपको प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस यानी कि जहाँ से बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं उसका एड्रेस प्रूफ आपके पास होना चाहिए। तो एड्रेस प्रूफ में आपको simply electricity bill, rent agreement और नोटराइज्ड नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जिसको कि कंसेंट लेटर भी कहते हैं, ये आपके पास होना चाहिए। यदि आप खुद के मकान में यदि आप बिजनेस डाले हुए हैं, वो मकान आपके खुद के नाम का है, तो ऐसे केस में आपको रेंट एग्रीमेंट की रिक्वायरमेंट वहाँ नहीं पड़ेगी। आप उस हाउस टैक्स का रसीद हो गया, म्यूनिसिपैलिटी का जो रसीद होता है वो हो जाएगा, उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी बिल हो जाएगा और साथ में आप जो है अपना आधार नंबर, आधार कार्ड वगैरह भी साथ में अटैच कर सकते हैं। लेकिन यदि आप किराए के मकान में यदि बिजनेस चला रहे हैं और या फिर आप जिस खुद के मकान में आप हैं लेकिन वो मकान आपके पिताजी के नाम से या फिर किसी और के नाम से है, तो ऐसे केस में आपको ये सारी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है। तो rent rent agreement, electricity bill और नोटराइज्ड एनओसी आपको कराना है, जो कि आपको हंड्रेड रुपीज़ के स्टैम्प पेपर पर आपको करा लेना है। इसके बाद नेचर ऑफ बिजनेस, जो बिजनेस आप डालने जा रहे हैं दोस्तों उसका टाइप क्या है, कि क्या आप जो है सर्विसेज देने जा रहे हैं या फिर गुड्स की मैन्युफैक्चरिंग या फिर ट्रेडिंग वगैरह की बिजनेस आप डाल रहे हैं, तो जैसा भी जो केस आपको पास होगा, तो यदि आप ट्रेडिंग या मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं तो ऐसे केस में आपको एचएसएन कोड उसका जो भी गुड्स का है उसको आपको पता होना चाहिए। एचएसएन कोड के ऊपर ऑलरेडी सेपरेट वीडियो चैनल पे अवेलेबल है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और आप यदि सर्विसेज वगैरह प्रोवाइड करें तो उसका सैक कोड आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट हो गया, आपको एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी जो कि आपको GST registration में काम आएगा। तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको पहले प्रिपेयर करके रख लेना है, उसके बाद फिर GST number के लिए आपको अप्लाई करना है। GST registration की प्रोसेस को समझने के लिए हमें GST पोर्टल पर आ जाना है। यहाँ पर हम step by step process live देखेंगे और इसका जो वेबसाइट है आपका वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, वहाँ से भी आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आ जाएंगे। वैसे आपको G S T dot G O V dot in के वेबसाइट पे आ जाना है और यहाँ पे आपको सर्विसेज वाले सेक्शन में आना है और यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन देन आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक रहने देना, आपको टेम्प्रोरी रेफरेंस नंबर पे आपको क्लिक नहीं करना है। अब न्यू रजिस्ट्रेशन में आपको यहाँ पे I M A tax payer पे आपको टैक्स पेयर पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो स्टेट सेलेक्ट करना है। आपको डिस्ट्रिक्ट अपनी चूज़ करनी है जिस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं। और यहाँ पे आपको लीगल नेम ऑफ बिजनेस यानी कि आपके पैन कार्ड में यदि आप proprietorship के लिए रजिस्ट्रेशन करने जा रहे हैं तो आपको सेपरेट बिजनेस के लिए अलग से कोई पैन कार्ड इशू नहीं किया जाता है, आपके नाम से ही पैन कार्ड इशू किया जाता है। तो आपके पैन कार्ड पर जो भी नाम होगा, आपका first name, middle name, last name, वो आपको एग्जैक्टली यहाँ पे इंटर करना है, क्योंकि आपके पैन कार्ड में जो नाम है और जो नाम यहाँ पे आप इंटर करेंगे दोनों मैच होना चाहिए। और यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर इंटर करना है जो आपके पैन कार्ड पे लिखा होगा, तो सिंपली आपको यहाँ पे इंटर करना है। और यहाँ पे आपको ईमेल आईडी अपनी एक इंटर करनी है और यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर अपना एक इंटर कर देना है। देन आपको ये कैप्चा कोड आपको इंटर करने के बाद यहाँ पे कैप्चा कोड जो दिख रहा है आपको ये नंबर, ये नंबर आपको इस बॉक्स में आपको इंटर करना है। देन आपको प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है। दोस्तों उसके बाद आपको ओटीपी वेरीफाई करने के लिए बोलेगा, तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगी जो आपको यहाँ पे इंटर करना होगा और आपके ईमेल पे भी एक ओटीपी जाएगी जो आपको यहाँ पे इंटर करना होगा। इसके बाद ओटीपी इंटर करने के बाद आपको प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है। आपकी स्क्रीन पे इस तरीके का एक टेम्प्रोरी रेफरेंस नंबर जनरेट होकर के आ जाएगा, टीआरएन नंबर, जिसको कि आप यदि तुरंत GST के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे। अदरवाइज आपको बाद में करना है तो आप इस टीआरएन नंबर को आप नोट कर लेंगे। वैसे टीआरएन नंबर आपके मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी पे भी आपको रिसीव हो जाएगा। तो आप जब भी रजिस्ट्रेशन करने के लिए जाएंगे तो आपको ये टीआरएन नंबर इंटर करके ही रजिस्ट्रेशन करने का आगे प्रोसेस करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों जो टीआरएन नंबर आपने नोट किया था उस टीआरएन नंबर को आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सेकेंड वाला जो टैब है आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और जो टीआरएन नंबर आपको रिसीव हुआ था वो टीआरएन नंबर आपको सिंपली यहाँ पे इंटर कर देना है और ये कैप्चा कोड आपको इस बॉक्स में इंटर करके आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। दोस्तों टीआरएन नंबर इंटर करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी पे एक ही ओटीपी जाएगी, तो दोनों में से कोई भी एक जगह से आप ओटीपी लेकर के यहाँ पे इंटर करेंगे। देन आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप ओटीपी इंटर करते हैं तो आप मेन डैशबोर्ड पे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको एक्सपायरी डेट देखिए दिख रहा है, कि आपको इस डेट तक ये GST का एप्लीकेशन आपको डाल देना है। तो आप सिंपली यहाँ पे एक्शन पे आप आएंगे और यहाँ पे इसे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको बिजनेस का जो डिटेल्स है आपको यहाँ पे इंटर करना है, ठीक है। तो इसमें आपका नाम वगैरह आ जाएगा, जो पैन नंबर में आपका नाम था और पैन नंबर, ये सब डाटा वहीं से ऑटोमेटिक फेच होकर के आ जाता है। यहाँ पे आपको ट्रेड नेम अपना इंटर करना है, जिसको कि ब्रांड नेम भी कहते हैं। तो आपने अपने बिजनेस के लिए जो भी ट्रेड नेम सोचा होगा वो ट्रेड नेम आपको यहाँ पे इंटर करना है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बिजनेस में आपको यहाँ पे proprietorship सेलेक्ट करना है, क्योंकि आप proprietorship फर्म यहाँ पे रजिस्टर कर रहे हैं। यदि कोई आपका एडिशनल बिजनेस भी है उसके लिए आपने कोई ट्रेड नेम सोच रखा है तो वो ट्रेड नेम आपको यहाँ पे सिंपली इंटर करना है और बाकी आपका जो स्टेट होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा और डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। इसके बाद यदि आप कैजुअल टैक्सेबल पर्सन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे सिंपली इसे आप यस करेंगे। कंपोजिशन डीलर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप सिंपली आप इसको चेक कर देंगे। और यहाँ पे आपसे रीजन टू ऑब्टेन रजिस्ट्रेशन के लिए पूछ रहा है कि आप GST number क्यों लेना चाहते हैं, इसके पीछे क्या कारण है। तो काफ़ी सारे यहाँ पे रीजन दिए हुए होते हैं। यदि आपका turnover बिजनेस में क्रॉस कर चुका है थ्रेशोल्ड लिमिट को तो आप पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, अदरवाइज आपको वॉलंटरी बेसिस पे सेलेक्ट करना है। और date of commencement of business आपको यहाँ पे इंटर करना है, जिस डेट से आपका बिजनेस स्टार्ट हुआ है वो डेट आपको यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट कर लेना है। तो डेट कोई फ्यूचर की डेट नहीं होगी, जिस डेट को आप अप्लाई कर रहे हैं GST के लिए, या तो वो डेट आप इंटर कर सकते हैं बिजनेस में, या तो कोई पहले की डेट आपको यहाँ पे इंटर करनी है। दोस्तों यहाँ पे आपसे टाइप ऑफ रजिस्ट्रेशन पूछ रहा है। यदि आप पहले से कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह ले रखे हैं तो उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पे इंटर करनी पड़ती है। जैसे आप proprietorship फर्म के लिए रजिस्ट्रेशन कराएं तो हो सकता है आप शॉप एंड इस्टेब्लिशमेंट एक्ट में आप पहले से रजिस्टर होंगे, या फिर उद्यम रजिस्ट्रेशन या फिर एमएसएमई रजिस्ट्रेशन, जो भी आपका पहले से रजिस्ट्रेशन होगा तो आपको सिंपली यहाँ से ये जो भी आपके ऊपर applicable होगा आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर वो इंटर करना है, डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन आपको इंटर करना है और सिंपली नीचे की तरफ आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। Then आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे अब आपको डिटेल्स ऑफ प्रोपराइटर यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको देनी है। तो जो व्यक्ति यहाँ पे जो पर्सन proprietorship बिजनेस को स्टार्ट कर रहा है उसकी डिटेल यहाँ पे आएगी। तो आपका यहाँ पे सिंपली नाम आ जाएगा, आपका मिडिल नेम, आपका लास्ट नेम आ जाएगा, फादर का नेम, फादर का मिडिल नेम और उनका लास्ट नेम आ जाएगा। और आपका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे इंटर होगा, आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको सिंपली ये पूछेगा, आपको इंटर करना, ईमेल आईडी आपसे पूछेगा, इंटर करना होगा। यहाँ से आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। आइडेंटिटी इंफॉर्मेशन में आपको proprietorship फर्म आप यदि स्टार्ट कर रहे हैं तो आप यहाँ पे डेजिग्नेशन में प्रोपराइटर आपको लिखना है। यदि आपने कोई डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर के लिए रजिस्ट्रेशन वगैरह करा रखा है तो आपको यहाँ पे डीन नंबर इंटर करना है। और सिटीजन ऑफ India में आपको यहाँ पे चेक रखना है और पैन नंबर आपको यहाँ पे इंटर करना है। Then आपको यहाँ पे रेजिडेंशियल स्टेट रेजिडेंशियल एड्रेस आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो रेजिडेंशियल एड्रेस में आप यहाँ पे जब इस बॉक्स में अपना एड्रेस टाइप करेंगे तो आपको इस मैप में आपका एड्रेस जो है दिख जाएगा। आपको सिंपली ड्रॉप डाउन जो पिन पॉइंट है इसको ले जाकर के वहाँ पे ड्रॉप डाउन कर देना है, आपका एड्रेस सेट हो जाएगा। यदि आपको इसमें दिक्कत होती है दोस्तों तो आप नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पे आपको वन बाई वन करके अपना pin code, state, district, town, village ये सब आपको इंटर करना है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना है कि यदि आपका जो बिजनेस का प्लेस है, यदि आप खुद घर से कर रहे हैं तो आपके घर का जो एड्रेस होगा वही एड्रेस यहाँ भी आएगा। लेकिन यदि आपका बिजनेस का एड्रेस दूसरा है और आपका रेजिडेंस वाला दूसरा है तो आपको बिजनेस का एड्रेस यहाँ पे नहीं डालना, अपने रेजिडेंस का एड्रेस यहाँ पे डालना है। इसके बाद बिल्डिंग नंबर, फ्लैट नंबर वगैरह आपको यहाँ पे सिंपली इंटर करना है दोस्तों। और यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो जो है अपलोड करना है। फ़ोटो आपका 100 के बी या उससे नीचे का होना चाहिए। और यहाँ पे ऑल्सो ऑथोराइज सिग्नेटरी में यहाँ पे आपको यस पे चेक करना है, क्योंकि proprietorship फर्म में कोई दूसरा ऑथोराइज सिग्नेटरी नहीं होता है। इनकेस यदि आपने ऑथोराइज सिग्नेटरी बनाया है तब तो आपको इसको नो ही रखना है, ऑथोराइज सिग्नेटरी की डिटेल आपको इंटर करनी पड़ती है। लेकिन यदि आप खुद ऑथोराइज सिग्नेटरी तो यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आपको यस करना है। दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप आपका होता है डिटेल्स ऑफ ऑथोराइज सिग्नेटरी। तो आपने पहले ही जो proprietorship फर्म में जो पर्सन होता है ऑलरेडी ऑथोराइज सिग्नेटरी है, तो यहाँ पे इस इस स्टेप में आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी, क्योंकि ऑलरेडी ये डाटा आपका प्रीफिल्ड होकर के आ गया है, क्योंकि हमने पहले ही जो पर्सन है उसको ऑथोराइज सिग्नेटरी बना दिया है। तो आपको सिंपली यहाँ पे बॉक्स पे यहाँ पे चेक करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आना है। देन आपको सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको डिटेल्स ऑफ ऑथोराइज सिग्नेटरी में यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, आपको सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको details of principal place of business, यानी कि जहाँ आपका बिजनेस जो है लोकेटेड है उसका एड्रेस आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से इंटर करना है। तो जो एड्रेस आपके रेंट एग्रीमेंट में मेंशन है, ठीक है, वो एड्रेस आपको सिंपली यहाँ पे इंटर करना है, या जो डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ अपलोड करने वाले हैं वो डॉक्यूमेंट्स में जो एड्रेस होगा दोस्तों वो एड्रेस आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो वो एड्रेस आपको सिंपली यहाँ पे टाइप करना है। तो गूगल मैप में वो एड्रेस आपको सर्च कर लेना है, ये जो ड्रॉप डाउन पिन पॉइंट है उसको ले आकर के वहाँ पे ड्रॉप कर देना, आपका एड्रेस जो है सेव हो जाएगा। वैसे आप जो है यहाँ पे इंडिविजुअली भी एड्रेस आप फिलअप कर सकते हैं यदि आपको दिक्कत होता है तो। तो पिन कोड वगैरह आप इंटर करेंगे, डिस्ट्रिक्ट इंटर करेंगे, बाकी अपना रोड स्ट्रीट वगैरह जो भी होगा आप इसमें देख करके आप इंटर कर देंगे। जैसे आप पिन कोड वगैरह यहाँ इंटर करेंगे, लैटिट्यूड लैंगिट्यूड अपने आप आ जाता है दोस्तों। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे वार्ड ज्यूरिसडिक्शन वार्ड यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है, जिस भी वार्ड में आपका आ रहा है, म्यूनिसिपैलिटी वाला वार्ड जो होता है वो सेलेक्ट करना है। और इसके बाद यहाँ पे कमिश्नरेट आपको सेलेक्ट करना है, गुरुग्राम यहाँ पे आ जाएगा। डिवीजन के केस में आपको यहाँ पे सिंपली डिवीजन अपना सेलेक्ट करना है, रेंज आपको सेलेक्ट करना है। यदि आपको ज्यूरिसडिक्शन वगैरह आपको सर्च करना है तो यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, इस लिंक पे क्लिक करके आप अपने जो भी प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस का जो लोकेशन है, जो एड्रेस है, उसका आप ज्यूरिसडिक्शन आप सर्च कर सकते हैं और डिटेल्स आपको यहाँ पे फिलअप करना होता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑफिशियल ईमेल एड्रेस पूछ रहा है, तो यदि आपका जो कोई भी ऑफिस का ईमेल एड्रेस है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। मोबाइल नंबर आपका जो भी हो ऑफिस का आप यहाँ पे सिंपली इंटर कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको जो nature of position of premises, जहाँ पे आपका बिजनेस है, जो एड्रेस आपने इंटर किया है, क्या वो प्लेस जो है आपका रेंटेड है या आपका खुद का है या आपने लीज पे ले रखा है, तो इसमें आपके जो भी अप्लीकेबल होगा आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। यदि आप यहाँ पे रेंटेड सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको proof of principal place of business आपको अटैच करना होता है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, रेंट एग्रीमेंट हो गया, ये सब आप यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे आप रेंट एग्रीमेंट यदि अटैच कर रहे हैं तो उसके साथ में आपको एनओसी यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको अटैच करना है, जो कि सौ रुपये के स्टैम्प पेपर के आपको मैटर टाइप करा करके और उसे नोटराइज करा करके आपको रेंट एग्रीमेंट वाली जो फाइल आपकी होगी उसी में आपको अटैच करके फिर आप यहाँ पे उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को यहाँ पे अपलोड कराएंगे। और ध्यान देना है कि जो साइज होनी चाहिए आपका 1.95 MB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे चूज़ फाइल पे आप क्लिक करेंगे, जिस भी फोल्डर में आपका होगा डॉक्यूमेंट आप यहाँ से इसको सिंपली अपलोड करा देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको फिर यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड में proof of principal place of business में एक अनदर डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे बोल रहा है आप अटैच करने के लिए। तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है कि एक इलेक्ट्रिसिटी बिल आपको यहाँ पे अटैच करनी है, ठीक है। आपने रेंट एग्रीमेंट और जो एनओसी था अपलोड करा दिया, यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल ताकि उस एड्रेस को वेरीफाई कर सके, या आपके पास म्यूनिसिपल खाता कॉपी है या फिर टैक्स वगैरह की रसीद है तो आप यहाँ पे अटैच कर सकते हैं, देख सकते हैं म्यूनिसिपल और प्रॉपर्टी टैक्स रिसीट। तो हम यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल को यहाँ पे अटैच कराते हैं और यहाँ पे हम चूज़ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको अटैच करा देंगे। दोस्तों नेक्स्ट स्टेप होता है nature of business activity being carrying out above the mention premises. जो एड्रेस आपने ऊपर इंटर किया है अपने बिजनेस का, प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस का, उस प्लेस से आप कौन सा बिजनेस कर रहे हैं आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। आप सर्विसेज प्रोवाइड करा रहे हैं या फिर रिटेल का बिजनेस है आपका या होलसेल का बिजनेस है, ठीक है। तो ये इसमें से जो भी आपके ऊपर अप्लीकेबल होगा आपको सिंपली वहाँ से सेलेक्ट करना है, ठीक है। इस बॉक्स पे आप चेक करेंगे तो ये आपका सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अब आपको यहाँ पे कोई एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस आप यहाँ पे ऐड कराना चाहते हैं, आप यहाँ सिंपली ऐड करके आप उसकी डिटेल्स वगैरह इंटर कर सकते हैं। देन आपको सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। वार्निंग आपको बोलेगा कि जो आपने लोकेलिटी सब लोकेलिटी उसको आपको पिन कोड से चेक कर लेना। देन आपको यहाँ पे सिंपली आप यस भी करते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद आपको details of additional place of business में आपको कुछ आपने ऐड नहीं किया है तो यहाँ पे आपको सिंपली कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे आपको जो गुड्स और या सर्विसेज आप अपने बिजनेस से प्रोवाइड करने वाले हैं उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पे इंटर करनी होती है। तो यदि आप गुड्स में डीलिंग कर रहे हैं तो आपको सिंपली यहाँ पे एच एस एन कोड उसका ज़रूर से आपको इंटर करना है। तो यहाँ पे यदि आपको एच एस एन कोड नहीं पता है तो उसका सेपरेट वीडियो चैनल पे अवेलेबल है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा कि कैसे आप एच एस एन कोड किसी भी गुड्स या सर्विसेज का फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली आप क्या करेंगे कि आपको यदि एच एस एन कोड नहीं पता है तो आप अपना जो भी गुड्स आप सप्लाई करने वाले हैं, जिस गुड्स में आप बिजनेस कर रहे हैं, उसका नाम सिंपली आपको यहाँ पे टाइप करना है। तो दोस्तों जैसे हमने यहाँ पे मान लीजिए कि फुटवियर टाइप किया, ठीक है, आप भी जो भी प्रोडक्ट में आप डीलिंग करते हैं तो यहाँ पे जैसे ही आप टाइप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके एच एस एन कोड यहाँ पे दिखेगा, ठीक। तो आपको इस चीज़ को देख लेना है, पढ़ लेना है और फिर आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये एच एस एन कोड यहाँ पे आकर के ऐड हो जाएगा। वैसे ही यदि आप सर्विसेज वगैरह सप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ पे सर्विसेज का भी सैक कोड आपको इंटर करना होता है। दोस्तों यहाँ पे इस बॉक्स में आपको यदि सैक कोड नहीं पता है तो आप सिंपली जो सर्विस आप प्रोवाइड करा रहे हो आपको उसका नाम यहाँ पे इंटर करना है। तो आपकी ये सर्विसेज की लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। तो जो सर्विस आप प्रोवाइड करें आपको सिंपली उसको यहाँ पे क्लिक कर देना, तो ये सर्विस आपकी यहाँ पे ऐड हो जाएगी। दोस्तों आपको यहाँ पे सर्विसेज ऐड करने के बाद जो आपको सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आपको स्टेट स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन में ऐसा कुछ proprietorship रजिस्ट्रेशन आप कर रहे हैं तो ऐसे केस में यदि आप कोई भी नंबर वगैरह पहले से ले रखे हैं, जैसे एक्साइज सेंट्रल एक्साइज लाइसेंस आपके पास है तो उसका नंबर इंटर कर सकते हैं, प्रोफेशनल टैक्स सर्टिफिकेट वगैरह का नंबर होगा तो आप इंटर कर सकते हैं। अदरवाइज सिंपली आपको सेव एंड कंटिन्यू पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपसे आधार ऑथेंटिकेशन के लिए पूछ रहा है तो आपको यहाँ पे यस करना है और अपना जो आधार है उसे आपको ऑथेंटिकेट करा लेना है। तो आपको सिंपली यहाँ पे यस करके और इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू बटन पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे वार्निंग मैसेज दे रहा है कि आपने जैसे आधार ऑथेंटिकेशन के लिए आपने यस पे क्लिक किया है तो जो भी प्राइमरी ऑथराइज सिग्नेटरी है या फिर जो पार्टनर है जो भी है, आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे ऑथेंटिकेशन का एक लिंक जाएगा। उस लिंक को आपको ओपन करना है। ओपन करके आपको अपना आधार नंबर वगैरह इंटर करके उस लिंक को यहाँ पे ऑथेंटिकेट करा लेना। आपको सिंपली यहाँ पे ओके पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे दोस्तों अब आपको वेरिफिकेशन करना है तो सिंपली आप इस बॉक्स को चेक करेंगे, ऑथराइज सिग्नेटरी में आपका नाम यहाँ सेलेक्ट करना है और इस बॉक्स में आपको अपना प्लेस इंटर कर देना है, जो भी लोकेलिटी वगैरह है उसका डिस्ट्रिक्ट नेम भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं, कोई इशू वाली बात नहीं। इसके बाद आपको सबमिट विथ डीएससी और सबमिट विथ ईवीसी दो ऑप्शन मिलता है। तो यदि आपने डीएससी वगैरह आपका है तो आप डीएससी से भी सबमिट कर सकते हैं, लेकिन ये डीएससी आपको रजिस्टर कराना होता है पहले। तो आप सबमिट विथ ईवीसी पे आपको क्लिक करना होगा। देन आपको ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे जाएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो दोस्तों यहाँ पे ओटीपी आपने इंटर कर दिया। इसके बाद आपको वैलिडेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके स्क्रीन पे आएगा कि आपने सक्सेसफुली अपना फॉर्म सबमिट कर दिया है और इसका आपको एक एआरएन जो है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे सेंड कर दिया जाएगा और उसी एआरएन से आपको इंटर करके और इसका स्टेटस आपको समय समय पे पता करते रहना है। और इसका जो रजिस्ट्रेशन है GST registration, यदि आपका डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर तरीके से यदि सही है, ओके है, तो आपका ये रजिस्ट्रेशन अप्रूव हो जाएगा विद इन सेवन डेज़ के अंदर। और यदि आपका कोई भी डॉक्यूमेंट्स में जो भी मिसमैच यदि करता है, जो डिटेल्स आपने इंटर किया है और जो आपके डॉक्यूमेंट्स में है, तो ऐसे केस में आपको नोटिस भेज करके आपसे डॉक्यूमेंट्स फर्दर मांगा जाएगा। तो दोस्तों I hope कि आपको सारे पॉइंट्स हमने कवर किए GST registration से रिलेटेड। आपके मोबाइल नंबर पे, ईमेल आईडी पे जो भी आधार ऑथेंटिकेशन के लिए जो लिंक गया है, उसको आपको उस लिंक को क्लिक करके और आपको simply step by step process follow करके उस उस लिंक को आपको ऑथेंटिकेट करा लेना है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much for watching this video.